आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे Taliban ने अफगानी आर्मी को, अफगान आर्मी को डिफीट किया, हराया। अमेरिका ने 20 साल तक अफगान आर्मी को ट्रेन किया। साढ़े तीन लाख की आर्मी थी इनकी, और वो क्या रीजन थे इतनी बड़ी आर्मी। दोस्तों, पिछले के पिछले संडे तक ये बोला जा रहा था, मतलब संडे तक ही ये बोला जा रहा था, इसी संडे तक, कि अशरफ गनी बोल रहे थे कि हम हरा देंगे, आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन एकदम से तख्ता पलट हो गया। तो ऐसा हुआ क्या कि अफगान आर्मी ताश के पत्तों की तरह ढह गई, जैसे ताश का महल ढहता है ना, वैसे ही ढह गई। बात करेंगे दोस्तों, अपनी तीन गुना ज्यादा बड़ी आर्मी ने हरा दिया। अस्सी हजार के करीब ट्रूप्स थे, हफ्तों में ही पूरा ढहा दिया। अब देखिए, वैसे ये जो बोला जा रहा है अफगान की आर्मी तीन लाख थी, ये भी है कि एक्चुअली में तीन लाख नहीं थी, ये एक से डेढ़ लाख के बीच में थे, या हो सकता है एक ही लाख तक ही हो। ये अशरफ गनी जो है वो बहुत ज्यादा बताते थे, अभी तक ये नहीं पता कि एग्जैक्ट फिगर कितना था। ये तो जो सरकार बताती है कि इतनी फोर्सेस थी वही हम मान लेते हैं। तो ऐसा बोला जा रहा है कि तीन लाख की इतनी बड़ी सेना नहीं थी, सेना बड़ी थी, इतनी बड़ी नहीं थी, ये तकरीबन डेढ़ से दो लाख के बीच में ही रहे होंगे, एक डेढ़ लाख कम ही होंगे। एग्जैक्ट कितनी थी पता नहीं। अब इसका जो सबसे बड़ा विलन है वो अमेरिका को बताया जा रहा है, जो बाइडन को। जो बाइडन के ऊपर यह आरोप लग रहा है कि पता नहीं क्या जरूरत थी जल्दबाजी करने की, ये डिसीजन इतनी ज्यादा जल्दबाजी में लिया गया, इसकी कोई ऐसा सच जरूरत नहीं थी। We would have adopted something different. आप रहने देते ना, सब कुछ तो सही चल रहा था। आप समझिए, दो हज़ार एक में ये अमेरिका जो है ये अब घुसा Afghanistan में। अब शुरुआत के दस साल तक तो अमेरिका ने दौड़ा दौड़ा के मारा, फिर उसके बाद Taliban जो है वो डिप्लोमेटिक, मतलब दो हज़ार ग्यारह आते आते Taliban ने बातचीत करनी शुरू की, लेकिन एकदम से दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस में, फरवरी दो हज़ार बीस में जब पीस डील साइन हुई, तब सब बदल गया। अब Afghanistan, ये जो Taliban है, इसके पास पैसे की कमी नहीं है। आप समझिए कि ये पूरा का पूरा एरिया पे अफीम की खेती होती है बहुत ज्यादा, और खूब पैसा कमाता है Taliban, इसीलिए इनके पास इतना ज्यादा पैसा भी है। दूसरा पॉइंट ये है कि अभी Afghanistan सरकार का जो पैसा है वो ज्यादातर अमेरिका में है, तो वो मिलेगा नहीं Taliban को। Afghanistan की नेशनल आर्मी, ये दैनिक भास्कर से मैंने लिया, साढ़े तीन लाख, Taliban सत्तर हजार, एक सौ सरसठ विमान, Taliban के पास एक भी विमान नहीं। 5.5 बिलियन डॉलर, Taliban के पास 1.6 बिलियन डॉलर, इतना कम। हर मायने में अफगानी नेशनल आर्मी बड़ी बड़ी, लेकिन फिर भी ये हार गए। ये आप देख सकते हैं।
ये 2000 की बात है। 2000 में यही कंट्रोल्ड बाय नॉर्दर्न अलायंस, यही वाला एरिया था जो नॉर्दर्न अलायंस कंट्रोल करता था। आज भी यही वाला ही एरिया है, अब ये भी चला गया है। ये जो पंजशील रेजिस्टेंस अभी आपने देखा नॉर्दर्न अलायंस जो कि अहमद मसूद और अमरुल्ला सालेह, ये दोनों मिलके, अभी तो अमरुल्ला सालेह केयर टेकर प्रेसिडेंट हो गए हैं, साथ ही साथ हामिद करजाई भी Taliban के साथ बात कर रहे हैं कि चलो मिलजुल के सरकार बनाते हैं, बातचीत तो चली रही है। 2012 में आप देखिए कि Taliban का जो कंट्रोल है वो बहुत ही कम एरिया में था, बिल्कुल खत्म ही हो गया था, ठीक है। इन एरिया में बहुत ही मॉडरेट कंट्रोल था, लेकिन ज्यादातर एरिया में हम ये देखते हैं कि अमेरिका और अफगानी सरकार थी। देखिए आप कैसे चीजें बदली हैं। 1996 से लेकर 2001 तक तो पूरा का पूरा देश ही कंट्रोल करता था ना Taliban. Afghanistan पूरा कंट्रोल इस्लामिक एमिरात ऑफ Afghanistan अभी नाम। अब 2012 आते आते, 2001 के बाद 2012 आते आते आप देखिए कि ये पूरा आधा एरिया चला गया इनसे। और यहां पे 2021 अब देखिए, अब ये इस पहले से ज्यादा कंट्रोल करने लगा, और वो भी कुछ ही हफ्तों में, एक हफ्ते के अंदर अंदर पूरा का पूरा शहर गिर गया। ज्यादातर जगह तो कोई रेजिस्टेंस, मतलब नेशनल आर्मी ने लड़ने से ही मना कर दिया। तो कैसे Taliban इतनी जल्दी जो है वो प्रोग्रेस कर सकता है? कोइंसिडेंस नहीं है, लेकिन एक वेल प्लान्ड स्ट्रैटेजी है। सबसे पहले तो Talibani जो है वो अपना होमवर्क करके आए। ये जो आप एयरपोर्ट देख रहे हैं ना, मतलब सॉरी जो एयरक्राफ्ट देख रहे हैं, एयरफोर्स, आप देख रहे हैं कि 167 विमान Afghanistan को अमेरिका ने बहुत ड्रोन्स दिए थे, काफी मदद की थी, लेकिन सब के सब ढहा दिए। यही जो रॉकेट लॉन्चर्स है ना, निशाना इनका अचूक, इन्होंने मारा सीधा विमान पे गया। पायलट्स को इन्होंने ढूंढ ढूंढ कर मारा, घर घर जाकर मारा। तो जब पायलट्स ही नहीं बचेंगे तो विमान उड़ाएगा कौन? पहला पॉइंट तो ये। तो इनकी एयरफोर्स तो बिना मतलब कोई काम की रही नहीं, क्योंकि तालिबानियों ने बहुत ही स्ट्रेटेजिकली इन प्लेन्स को गिराया। कहां कहां से रॉकेट आता था इनको खुद भी नहीं पता चलता था। फंडिंग की कोई कमी नहीं थी, पैसा बहुत ज्यादा कमाते थे ये अफीम बेच बेच के, और पायलट्स को भी मारा। तो एक तो इनकी एयरफोर्स साफ, एयरफोर्स Taliban को खत्म कर सकती थी, और Taliban को यह पता चला कि पहले एयरफोर्स को खत्म करो। इन्होंने अपना होमवर्क करके बैठे हुए थे। दूसरी चीज, अफगानी जो आर्मी थी उसके अंदर से ही सपोर्ट था तालिबानियों को। ऐसा बोला जा रहा है, देखिए अफगानी जो सरकार थी बहुत ही करप्ट थी, बहुत करप्ट। होता क्या है ना कि जब आपकी मिलिट्री, जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन में क्या था, फ्रेंच रेवोल्यूशन का एक बहुत बड़ा कारण था करप्शन, कि अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस खत्म हो चुका था, फ्रांस ने अपना सारा पैसा लगा दिया, तो फ्रांस की जो आर्मी थी उनको राजा पैसे ही नहीं, लुई द सिक्सटीन्थ पैसे ही नहीं दे पा रहे थे। तो अब तीन तीन चार चार महीने से उनकी सैलरी नहीं आई है। यही यहां पे हो रहा था। इन लोगों की, इन लोगों के पास पैसा ही नहीं था, खाना नहीं था। अफगानी सरकार को जो पैसा मिलता था खुद ही खा जाते थे। तो आप ये बताइए कि एक आर्मी, इतनी बड़ी आर्मी, देशभक्ति ठीक है, लेकिन हर किसी को देशभक्ति दिखानी चाहिए ना। तो एक तरीके से Afghanistan सरकार ने अफगानी नेशनल आर्मी का ख्याल नहीं रखा। यह दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट ये हो गया कि जो मिलिट्री कमांडर्स थे Afghanistan में, अंदर से ही सेंध मार दी। जिस तरीके से फर्स्ट बैटल ऑफ प्लेसी में मीर जाफरी धोखेबाज निकला, वैसे ही इसमें बहुत सारे लोगों ने अंदर से ही उन्होंने कहा कि अरे हम तुमको इनपुट्स दे रहे हैं, ये यहां गया है, ये ऑफिसर यहां गया है, मारो इनको ढूंढ ढूंढ के। बहुत सारे अफगानी नेशनल आर्मी के ऑफिसर्स काफी ब्रेव थे, उनको मार दिया Taliban ने। ये चीज अमेरिका ने 88 बिलियन डॉलर 2021 तक स्पेंड कर दिया था, इतना पैसा खर्च किया, लेकिन ये गया नहीं, Afghanistan नेशनल आर्मी के पास ये गया नहीं, करप्शन बहुत ज्यादा था। उसके बाद ये भी था कि अमेरिका के वॉचडॉग ने ये बोला कि अफगान की नेशनल डिफेंस और सिक्योरिटी फोर्सेस ये हमारे बिना काम नहीं कर पाएंगे, खुद से ये ऑपरेट नहीं कर सकते हैं। तो पहले ये करप्शन हो गया, करप्शन बहुत ज्यादा था, एक प्राइमरी रीजन करप्शन इतना ज्यादा था कि इनको ना ही एडवांस्ड इक्विपमेंट दिए गए, ना ही इनको पैसा दिया जाता था। बहुत सारे अफगानियों, अफगानी नेशनल आर्मी ने तो अभी इस समय Taliban की जो आर्मी है वो 2 लाख की हो गई है। तालिबानियों ने बहुत लोगों को बोला, इनफैक्ट आर्मी के ही कुछ लोगों ने इनको ज्वाइन कर लिया है। उनको लगा कि भाई अच्छा पैसा तो यहीं मिल जाएगा और हमको खतरा भी नहीं है, हमारा परिवार भी बचा रहेगा। फिर उसके बाद अफगान नेशनल आर्मी इतनी ज्यादा प्रोफेशनल नहीं है जैसे भारत, भारत में एक प्रॉपर एग्जाम होता है, UPSC कंडक्ट करवाती है सीडीएस एनडीए का। अब उस एग्जाम को निकालने में लोगों के पसीने छूट जाते हैं, बेस्ट ऑफ द बेस्ट. मेरा एक दोस्त था, दोस्तों उसने 16 बार एसएसबी दिया था, मैंने खुद 3 बार एसएसबी दिया है, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। 16 बार उसने एसएसबी दिया था, नहीं वाज द टॉपर थ्रू आउट, 17वीं बार में उसका हुआ था। इतना ज्यादा इंडियन आर्मी, क्योंकि देखिए जब बेस्ट ब्रेन्स आएंगे और उसके बाद उनको रिफाइन जब आप करेंगे और ये सारे के सारे जब एक जगह मिलते हैं तो कमाल हो जाता है। इसीलिए भारत की, अगर मैं आपको दावे से कह रहा हूं, इंडियन आर्मी अगर Afghanistan में चली जाए, सुबह जाएगी, अगले दिन दोपहर तक पूरा का पूरा Taliban साफ। इतनी ताकतवर है, इतनी ज्यादा स्ट्रेटेजिकली इंडियन आर्मी है। और यही अमेरिका के साथ, अमेरिकन आर्मी भी बहुत ज्यादा शातिर है, सेम चीज। लेकिन यहां पे जो अफगान नेशनल आर्मी है वो इतनी प्रोफेशनली नहीं है, किसी को भी उठा के भर लिया, इलिटरेसी हद से ज्यादा है, ऊपर से लीडरशिप इतनी कमजोर, अशरफ गनी और इनके जो डिफेंस मिनिस्टर लगातार इस्तीफा देते रहते थे।
इनका मोराल बहुत ज्यादा डाउन हो गया था कि हम जीत ही नहीं सकते, कंधे इनके बहुत ही झुके झुके थे। तो अमेरिका ने हाथ खींच लिए थे, अमेरिका पे ये डिपेंडेंट थे, जो भी स्किल्स, ट्रेनिंग, लॉजिस्टिक, मेंटेनेंस सब अमेरिका ही इनको सिखाता था। ऊपर से Taliban, वो लगातार खुद से ही सीख रहे थे, लड़ रहे थे। Taliban को, Taliban सबसे बड़ी जीत का कारण ये भी है कि पाकिस्तान का सपोर्ट, ये मैंने कितने सारे लेक्चर लिए, आईएसआई ने तगड़े से सपोर्ट किया Taliban को, बहुत ही शानदार तरीके से। आप ये समझिए कि पूरी की पूरी ट्रेनिंग आईएसआई ने देता था, इलाज जो है वो ये पाकिस्तान के अस्पतालों में चल रहे थे, ये हिसाब किताब था। तो जो भी ट्रेनिंग सपोर्ट, ग्राउंड व्हीकल्स का, एयरक्राफ्ट का, security base support, transportation service, सब कुछ ही अमेरिका के ऊपर डिपेंडेंट था। अब आप किसी के ऊपर डिपेंड हो जाओगे, जब वो छोड़ के जाएगा तो, तो आप डूबोगे ही डूबोगे, खत्म। वही, और बहुत सारे ऑफिसर्स ने बोला कि हमको तो सैलरी नहीं मिली है, तीन चार महीने से पैसे ही नहीं आया है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पैसे ही नहीं था, फिस्कल क्राइसिस बहुत ज्यादा थी, और इधर Taliban अफीम बेच बेच के पैसा कमा रहा था। कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि रशिया और चाइना भी शायद फंड कर रहे थे। अब हालांकि ये प्रॉपर तरीके से ये ये देखिए कहीं ऑफिशियली नहीं है, लेकिन ये मेरा मानना है, हो सकता है, क्योंकि फंडिंग तो थी, अमेरिका पाकिस्तान तो फंड कर ही रहा था थोड़ा बहुत, तो जो भी पाकिस्तान के पास है वो तो। Customs revenues, aid flows Afghanistan में लगातार डिक्लाइन हो रहे थे, कोई मदद भी नहीं करना चाह रहा था Afghanistan. अच्छा, एक और चीज है कि Taliban ने एक और बहुत शानदार स्ट्रेटजी अपनाई। Taliban ने अफगानी नेशनल आर्मी के दरवाजा खटखटा, घर घर में यह संदेश पहुंचा दिया कि अगर तुम Afghanistan का साथ दोगे तो तुम्हारे पूरे परिवार को मार डालेंगे। तो अफगानी नेशनल आर्मी इससे भी डर गई कि या तो छोड़ दो या हमारा साथ दे दो, नहीं छोड़ोगे तो अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहो। और अफगानी नेशनल आर्मी ने कई जगह तो हमको देखने ही सरेंडर कर दिया सीधा उन्होंने कि भाई जब परिवार की बात आती है ना, वीकनेस अगर आपकी पता है तो वो अगला इंसान उस पर जीत लेगा, कुछ कर नहीं पाओगे आप, देखते देखते आपकी पूरी जमीन निकल जाएगी। तो इसीलिए यहां पे यही था, ज्यादातर फोर्सेस को यह लगा कि यार अगर हमने, क्योंकि एक तो अमेरिका की लगातार रिपोर्ट्स आ रही थी, पूरी दुनिया में यही था, मैं ही आपको बता रहा था कि बहुत बस वक्त, मिनटों की बात है, वक्त की बात है, बहुत जल्द Kabul जो है वो Afghanistan के पास आ जाएगा, अरे सॉरी Taliban के पास आ जाएगा। तो ये क्या आपको लगता है कि अफगान नेशनल आर्मी को नहीं पता होगा? अफगान सोल्जर्स को बिल्कुल पता था, वो डर के मारे एकदम कांप रहे थे। उन्होंने बोला भाई अगर Taliban के पास हमारा देश गया तो हमारा क्या होगा, तो हमको मार डालेंगे, हमारे परिवार को मार डालेंगे, तो भैया पहले ही सरेंडर कर दो। सरेंडर कर दिया। गजनी के गवर्नर ने नाचते हुए गए थे, गजनी के नचवाया था गजनी के गवर्नर को, फूल दिए थे Taliban को कि आइए हमारे गवर्नर ऑफिस में आपका स्वागत है, स्वागत नहीं करोगे हमारा।
उसके बाद Taliban वही सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा एक्टिव था। इस बार Taliban ने बहुत तगड़े से स्ट्रेटजी अपनाई है। सोशल मीडिया पे लगातार वो हेट मैसेजेस भेज रहा था, धमकी भरे मैसेज भेज रहा था कि सरेंडर करो, जियो या मरो, ये तुम्हारी चॉइस है, या तो सरेंडर करो नहीं तो मरो, सरेंडर करोगे तो हम तुमको जीने देंगे। आपने देखा ना कि Taliban जो है कितनी सारी जेलों में गया, सब जेलों में जो आतंकी थे उनको छुड़ा दिए और Taliban ने उनको ऑफर दी कि हमारे साथ लड़ाई करो, क्या जेल में बंद हो, खत्म। अब अमेरिका ने Afghanistan को कैसे ट्रेन किया था, बहुत मल्टी बिलियन डॉलर रुपए फेंके थे Afghanistan forces पे, Afghan forces पे। तीन साल बाद अमेरिका ने पूरा पुलिस और मिलिट्री कंट्रोल करता था। तभी तो बहुत ही बेकार डिसीजन है ना, आपने एक आर्मी को पूरा डिपेंडेंट बना दिया अपने ऊपर। अमेरिका यही करता है। कुर्दों का अमेरिका ने साथ छोड़ दिया सीरिया में, अमेरिकन चला गए, चले गए, हालांकि वो इनडायरेक्ट सपोर्ट देते थे लेकिन वो चले गए। और फिर कुर्द बोलने लगे कि क्या ये अमेरिका ये बड़ा अजीब और गरीब है। अब ये अमेरिका की एक बड़ी नेगेटिव इमेज है ना। अब जो अमेरिका भारत को बोलता है हमारा साथ दो, कैसे तुम्हारा साथ दे दे। मान लीजिए अमेरिका अगर भारत, इसीलिए देखिए भारत ज्यादा अमेरिका पे भरोसा नहीं करता है। अगर बहुत ज्यादा भरोसा, एकदम भयानक दोस्ती कर लेना तो भारत में बेसेस हो जाएंगे अमेरिका के, और अमेरिका तो पतली गली से निकल लेंगे यार चलो ठीक है भैया हो गया, राम राम, चल रहे हैं हम, अपना ख्याल रखना, अच्छा चलता हूं, दुआओं में याद रखना। और फंस जाएगा भारत कि लो यार अब हमको झेलना पड़ेगा सब। तो यही तो अमेरिका की प्रॉब्लम है ना। अमेरिका पूरी तरीके से अमेरिका ने उसको डिपेंडेंट बना दिया, तो जाना नहीं चाहिए था। तो पुलिस और मिलिट्री अमेरिका ने ट्रेन करनी शुरू की, पूरा कंट्रोल इन्हीं के पास था। बीस साल तक इनको ट्रेन किया, लेकिन ट्रेनिंग में किया क्या बीस साल तक, मुझे तो यही समझ में नहीं आता है कैसी ट्रेनिंग थी यार। इससे अच्छा तो इंडियन में आपको बता दूं कि जो स्टैनिकजाई हैं, ये जो पॉलिटिकल यूनिट के कमांडर है, Taliban के पॉलिटिकल कमांडर, उनकी ट्रेनिंग इंडियन मिलिट्री एकेडमी में हुई, आपको पता है, आईएमए में हुई, जो Taliban का मेन मिलिट्री कमांडर है। अब हालांकि उस समय नहीं पता था <laughs> कि ऐसा कुछ हो जाएगा, वरना उसी समय उसको मार देते। तो अमेरिका ने अफगान नेशनल आर्मी को ट्रांसफॉर्म करना शुरू किया, आर्म, एयरफोर्स दी, स्पेशल फोर्सेस एलिमेंट्स बनाए। सिगार की रिपोर्ट ने बोला है कि 2005 से अमेरिकन मिलिट्री ने कि अगर बैटल होती है तो आपको कैसे लड़ाई करनी है, वो ट्रेनिंग शुरू थी। 2010 में एक्नॉलेज किया गया कि हां लीडरशिप बहुत अच्छी नहीं है, करप्शन बहुत ज्यादा है और रैंक में मोटिवेशन ही नहीं है, ये लोग बहुत डीमोटिवेटेड है। अफगानी नेशनल आर्मी बहुत ही डीमोटिवेटेड है। फिर ये असेसमेंट मैकेनिज्म चेंज किया गया 2013 में, और 2014 में जब कोई प्रोग्रेस नहीं दिखी तो फिर इस असेसमेंट रिपोर्ट को क्लासिफाई कर दिया गया।
अब फोकस शिफ्ट हुआ बटालियन से कमांड हेडक्वार्टर्स की तरफ कि हटाओ यार इनको, ये ऐसे ही रहेंगे। और उसके बाद फिर अब बेस्ट यही है कि आप कमांड हेडक्वार्टर्स की तरफ ही चलते हैं, ये बटालियंस को ट्रेन करने से कोई फायदा नहीं है। और सबसे बड़ी चीज पाकिस्तान, पाकिस्तान का गजब का सपोर्ट था, आखिरी दम तक पाकिस्तान ने सपोर्ट किया, ये तो बहुत था ही। तो ये जो सारे फैक्टर्स थे Taliban को जीतने में मदद की। अफगान नेशनल आर्मी ने पूरी तरीके से सरेंडर कर दिया, हम ना हमसे ना हो पाई। तो ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। और अब इस तरीके की तस्वीरें बहुत ही आम हो रही हैं, कहीं कोई बैंक में बैठा हुआ है, लैपटॉप, आप ये देखेंगे Talibani जहां पे भी बैठे हैं वो बात करते हैं कि कोई हर जगह पीस होगा, हर जगह पीस होगा, हर जगह आ, आ, क्या कहते हैं कि शांति होगी और हम किसी को हार्म नहीं पहुंचाएंगे। ये सब बोलते बोलते पीछे ए के फोर्टी सेवन होती है, हाथ में ए के फोर्टी सेवन लिए होते हैं और बोल रहे हैं कि नहीं नहीं हम तो शांति दूत हैं, हम तो शांति के लिए काम करते हैं। ये ए के फोर्टी सेवन पीछे रॉकेट लॉन्चर लगाए, वाह। वो मैट्रिक्स में सीन नहीं था जब उससे पूछता है कैन you रीव से कि आपके पास चाबी या कोई नोकीली चीज तो नहीं है, तो अपनी जैकेट खोलता है, पूरे हथियार से भरा होता है। वही है ये लोग। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ। और दोस्तों हमारी रक्षाबंधन सेल आज से शुरू होने वाली है, अगेन शानदार ऑफर्स चलेंगे, जरूर इनको अवेल करिएगा। Thank you so much.